अखिल भारतीय किसान सभा की हरियाणा राज्य कमेटी ने पराली जलाने पर किसानों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की नीति पर कड़ा विरोध किया है। किसानों के खिलाफ की गई ताजा कार्रवाई के खिलाफ किसान सभा के कार्यकर्ता पूरे प्रदेश में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आज तो किसानों के दिल्ली कूच आंदोलन के चार साल पूरे होने के मौके पर सभी जिलों में राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इस प्रदर्शन के माध्यम से केंद्र सरकार को एमएसपी की कानूनी गारंटी, कर्ज माफी और शहीद स्मारक बनवाने जैसी मांग के लिए तीन महीने की चेतावनी दी जा रही है। तो शंभु बॉर्डर पर पंजाब के किसानों का ये प्रदर्शन, ये तस्वीरें सामने निकल कर आ रही है। सैकड़ों किसान, मजदूर और महिलाओं का ये प्रदर्शन। तो अपनी तमाम मांगों को लेकर किसानों का ये प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। शंभु बॉर्डर पर पंजाब के किसान प्रदर्शनरत हैं। तो ये तस्वीरें भी सामने निकल कर आ रही है। पंजाब के किसानों का शंभु बॉर्डर पर प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। अपनी तमाम मांगों को लेकर ये किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसमें मजदूरों और महिलाओं की भी संख्या बताई जा रही है। तो ये तस्वीरें प्रदर्शन की सामने निकल कर आ रही हैं। धीरे धीरे इस संख्या में और इजाफा होगा। ऐसे में सुरक्षा के मद्देनजर शंभु बॉर्डर पर प्रशासन की मुस्तैदी भी देखी जा रही है। पंजाब के किसानों का प्रदर्शन शंभु बॉर्डर पर देखा जा रहा है। तो वहीं देखिए, ये जानकारी सामने निकल कर आ रही है। केंद्र सरकार को एमएसपी की कानूनी गारंटी, कर्ज माफी और साथ ही शहीद स्मारक बनाने जैसी मांग के लिए तीन महीने की चेतावनी इस प्रदर्शन के मद्देनजर दी जाएगी। आज से इस प्रदर्शन की शुरुआत हो रही है। राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। तो किसानों के दिल्ली कूच आंदोलन के चार साल पूरे होने के मौके पर ये प्रदर्शन, जहां पर सभी जिलों में राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। आपको बता दें, किसानों के खिलाफ की गई ताजा कार्रवाई के खिलाफ किसान सभा के कार्यकर्ता ये प्रदर्शन कर रहे हैं। विस्तार से जानकारी के साथ मेरे सहयोगी ओम प्रकाश हमारे साथ जुड़ गए हैं। ओम प्रकाश, बॉर्डर से किस तरह की तस्वीरें किसानों के इस प्रदर्शन को लेकर सामने आ रही हैं, क्या जानकारियां?
जी देखिए, जिस तरह से किसानों पर पराई पराली जलाए जाने को लेकर जो कार्रवाई हो रही है, तो उसको उसके विरोध में जो किसान संगठन है उनका कहना है कि जिस तरह एक तो किसानों को सुविधाएं नहीं दी जा रही, किसान अन्न जो उत्पादन कर रहा है मंडियों में उसकी खरीद भी सही तरीके से नहीं हो रही है, उनके साथ हर जगह लूट ही लूट हो रही है, एमएसपी पे फसल नहीं खरीदी जा रही है।
जी।
साथ ही जो भगवंत मान जो पंजाब सरकार के मुख्यमंत्री हैं तो वो कल से इस पर इसकी पूरी मॉनिटरिंग कर रहे हैं और धान का सही तरीके से उठाव हो और किसानों का रोष समाप्त हो, इसके लिए वो लगे हुए हैं। लेकिन जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने का भी आपने देखा कि टिप्पणी की पंजाब और हरियाणा पर पराली जलाने को लेकर, जिस तरह से मौसम खराब होता जा रहा है आप देख रहे हैं, तो उसको लेकर इनका कहना है कि जिस तरह से किसानों पर अगर एफआईआर होती है या उन, उन पर जो जुर्माना किया जा रहा है, सरकार को एक सुविधा देनी चाहिए कि पराली का जो निस्तारण हो वो कैसे हो, और एक वो ना करके सरकार जो है किसानों पर ही दबाव दे रही है कि वो पराली का मैनेज करें, और तो उनके पास बस एक ही चारा है जलाने का, क्योंकि जितना खर्च उनको है फसल उगाने में उस वो पूर्ति नहीं हो पा रही, तो पराली का प्रबंधन कैसे करें। तो ये ये बातें हैं और इसको लेकर ये धरना दे रहे हैं। और अभी आपको ये भी बता दूं कि जो बात किसान संगठनों की हुई है तो धरने पर से अब उन्होंने रास्ता खाली करके किना, किनारे बैठने की बात कही और कल पंजाब में डीसी दफ्तरों में तालाबंदी भी करेंगे किसान जो संगठन है, इसी बात को लेकर।
प्रकाश, क्या लोगों से, यहाँ पर किसानों से बातचीत करने की कोशिश किसी अधिकारी ने, किसी राजनेता ने करने की कोशिश की है?
जी।
क्योंकि आपने जिक्र किया कि सरकारों की तरफ से एक सब्स्टिट्यूट मुहैया नहीं कराया जा रहा है कि अगर पराली ना जलाएं तब क्या करें, लेकिन ताबड़तोड़ एक्शन जरूर लिए जा रहे हैं। क्या कोई बातचीत हुई है क्या?
देखिए, कल किसान संगठनों के पंजाब के जो आ, आ, मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री लालचंद कटारूचक और गुर गुरमीत सिंह, इनके साथ बैठक हुई थी और इस बात पर चर्चा हुई कि मतलब किसानों की जो फसल है उसको एमएसपी पर उसका जो खरीद किया जाए और जो मतलब धीमी गति से खरीद हो रही है किसानों की अनाज की, तो वो उसको तेज़ी से किया जाए ताकि जो किसान कहाँ रखेगा अनाज, ये सरकार की जिम्मेवारी है कि अगर फसल हुई है तो उसकी खरीद कराएं मंडियों में। और साथ ही साथ जिस तरह से किसानों पर दबाव बनाया जा रहा है पराली को खुद ही निपटान करने का, तो उस पर भी उनका कहना है कि सरकार इसका प्रबंधन करे, उनको सहूलियत दे और उनको जो इसके लिए जो खर्चा आता है तो इसका जो है वो मदद करे ताकि किसान इसका निस्तारण सही तरह, क्योंकि मजबूरी है।
जी ओम प्रकाश।
अगर आप देखिए, अगर एक एकड़ की पराली का अगर वो कर रहे हैं तो 500 से 1000 रुपये का खर्च उस पे आ रहा है अगर पराली को वो इकट्ठा कर रहे हैं। और वही एक अगर उस पराली को जलाना है तो एक एक रुपये की माचिस की एक तीली से उसको जला दिया और धीरे धीरे वो सारी पकड़ के खत्म हो गई।
बिल्कुल, देखिए ओम प्रकाश, किसान चाहते हैं कि सरकार कोई रास्ता सुझाए, लेकिन लगातार पराली जलाने की वजह से प्रदूषण का स्तर दिल्ली एनसीआर में बढ़ रहा है।
जी।
यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट का कड़ा रुख भी देखने को मिल रहा है। अब किसानों के इस प्रदर्शन के बाद सरकारें क्या कदम उठाती है, ये भी देखना महत्वपूर्ण होगा। फिलहाल जानकारियों के लिए आपका बहुत शुक्रिया ओम प्रकाश।